BSF tradesman recruitment 2021। नमस्कार दोस्तों, बीएसएफ ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट 2021 का लगातार अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं क्योंकि लंबा समय हो चुका है और कोविड के चलते बीएसएफ ट्रेड्समैन का नया रिक्रूटमेंट भी नहीं आ पाया। दोस्तों पिछला जो रिक्रूटमेंट था 2019 में जो रिक्रूटमेंट हुआ था उसकी अब ज्वाइनिंग, फाइनली ज्वाइनिंग है वो भी हो चुकी है। ऐसे में बेसब्री से इंतजार हो रहा है अभ्यर्थियों का कि इस बार की जो बीएसएफ ट्रेड्समैन की जो वैकेंसी आएगी उसमें अलग अलग कितनी वैकेंसी होगी, इस बार की जो वैकेंसी आएगी क्या वो ऑनलाइन मोड के आधार पर होगी या ऑफलाइन होगी, भर्ती प्रक्रिया आपकी क्या रहेगी, किस प्रकार एज जो आपका एज में क्या छूट दी जाएगी, एज रिलैक्सेशन क्या रहेगा, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, इसको लेकर संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं। वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित रहने वाला, वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा। साथ में वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो और आगे आने वाली बीएसएफ ट्रेड्समैन भर्ती से रिलेटेड हर प्रकार के लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आपको कुछ छोटी सी जानकारी बता देता हूं। अगर आप भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे Indian air force, army, navy के साथ पैरामिलिट्री फोर्सेज, एसएससी, रेलवे, आईबीपीएस, यूपीएससी की, तो इन सभी के लिए करंट अफेयर्स काफी ज्यादा महत्वपूर्ण और अहम भूमिका निभाता है। और हम आपके लिए लेकर आए जनवरी 2020 से लेकर जनवरी 2021 के टॉप 500 प्रश्नों का संग्रह। अगर इतना करंट अफेयर्स आप पढ़ लेते हैं तो आपके सिलेक्शन होने में काफी अच्छी भूमिका इस करंट अफेयर्स की बुक की रहने वाली है। अगर इसे हम मार्केट से खरीदते हैं तो आपको सौ रुपए से कम में नहीं मिलेगी, लेकिन यहां पर पूरे 80% छूट के साथ मात्र बीस रुपए में आपको प्रोवाइड करवाई जा रही है। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां जाके आप इसे परचेज कर सकते हैं। अब बात करते हैं बीएसएफ ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट 2021 के बारे में। तो दोस्तों आप यहां पर देख रहे होंगे डिफेंस जॉब अलर्ट की ऑफिशियल साइट पे है और यहां पर आपको आगे आने वाले छोटे से बड़े लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की जानकारी सबसे पहले मिल पाएगी, चाहे वो एडमिट कार्ड हो, आंसर की हो या लेटेस्ट कोई नया रिक्रूटमेंट हो। दोस्तों जैसे आप नीचे जाओगे आपको अलग से एक बॉक्स मिलेगा डिफेंस जॉब का, और डिफेंस से रिलेटेड तमाम बड़ी खबरें और बड़ी जो अपडेट है रिक्रूटमेंट की वो यहां पर देख पाओगे। तो यहां पर आप देख लीजिएगा डिफेंस जॉब नाम का अलग से ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा और इसमें दोस्तों जैसे आप नीचे जाओगे तो यहां पर आपको बीएसएफ ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट के बारे में पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। बीएसएफ रिक्रूटमेंट 2021 जैसे ही आप यहां पे क्लिक करोगे एक नया पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा और यहां पर आप पूरी डिटेल चेक कर पाएंगे। मैं दिखा देता हूं दोस्तों आपको BSF tradesman recruitment 2021 notification out, apply online. इस बार का ऑनलाइन मोड के आधार पर आपका अप्लाई होने वाला है, क्योंकि बीएसएफ ट्रेड्समैन की इतने दिन जो भी वैकेंसी आती थी वो ऑफलाइन मोड के आधार पर भरा जाता था, जिससे काफी कम कैंडिडेटों के ही एडमिट कार्ड आ पाते थे। छोटी से छोटी गलती के कारण ही अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड नहीं आ पाते थे। साथ ही बिना एक्सपीरियंस वाले जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जिन्होंने नहीं लगाया उनके भी एडमिट कार्ड यहाँ पर नहीं आ पाते। तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आप जरूर बनवा लीजिएगा, क्योंकि काफी ज्यादा आपको मदद मिलेगी उससे।
अब यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों, आपकी बात कर लेते हैं, टोटल वैकेंसी की बात करते हैं। उससे पहले यहाँ पर आप पूरी डिटेल भी चेक कर पाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस भर्ती के लिए आपका सबसे पहले क्या होने वाला है। तो दोस्तों बीएसएफ ट्रेड्समैन की भर्ती के लिए सबसे पहले फिजिकल होता है और फिजिकल में मेल कैंडिडेट के लिए पांच किलोमीटर की रेस होगी जिसमें चौबीस मिनट का समय दिया जाएगा, जबकि फीमेल कैंडिडेट के लिए एक पॉइंट छह किलोमीटर की रनिंग होगी और यहां पर साढ़े आठ मिनट का समय दिया जाएगा। लॉन्ग जंप और हाई जंप पहले होता था जिसमें मेल कैंडिडेट के ग्यारह फीट का लॉन्ग जंप होता था, फीमेल के नौ फीट का, और हाई जंप साढ़े तीन और फीमेल का तीन फीट का होता जिसे कैंसिल कर दिया। मतलब अब केवल आपको रनिंग ही करनी होती है और रनिंग के बाद में आपका होता है height weight chest. Education qualification की बात करें तो टेंथ पास वाले सभी अभ्यर्थी इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके साथ ही दोस्तों यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं इस भर्ती के लिए बीएसएफ ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले होगा आपका physical test और फिजिकल में जो कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे उन सभी का ट्रेड टेस्ट करवाया जाएगा। बिल्कुल दोस्तों ट्रेड्समैन की खास बात यही होती है कि ट्रेड टेस्ट आपका करवाया जाता है और ट्रेड टेस्ट अगर आप क्वालिफाई होते हैं तभी आपको रिटर्न के लिए क्वालिफाई किया जाता है। और बीएसएफ ट्रेड्समैन में जो भी ट्रेड टेस्ट होता है वो केवल क्वालिफाई नेचर पे होता है, मतलब ट्रेड टेस्ट के नंबर ऐड नहीं होते फाइनल मेरिट लिस्ट में। जबकि आपने देखा होगा आईटीबीपी ट्रेड्समैन, इसमें आपको फिजिकल के नंबर भी देखने को मिलते हैं। सीआरपीएफ ट्रेड्समैन में भी आपको फिजिकल के नंबर के साथ में सॉरी ट्रेडमैन के जो ट्रेड्समैन है उसमें ट्रेड टेस्ट के नंबर है वो ऐड किए जाते हैं फाइनल मेरिट लिस्ट में। मतलब पचास नंबर का ट्रेड टेस्ट और पचास नंबर का रिटर्न फाइनल मेरिट लिस्ट है वो सौ नंबर से बनती है। लेकिन बीएसएफ में आपके सौ नंबर का केवल पेपर ही होगा और पेपर से ही आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। ट्रेड टेस्ट आपका क्वालिफाई नेचर पे होगा, केवल आपको क्वालिफाई करना होता है। दोस्तों जो भी कैंडिडेट ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई करेंगे उन सभी को रिटर्न के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, रिटर्न के लिए बुलाया जाएगा और रिटर्न आपका ऑफलाइन होगा और रिटर्न टेस्ट बीएसएफ खुद लेने वाली है। दोस्तों जो भी कैंडिडेट रिटर्न में क्वालिफाई होंगे उनका मेडिकल होगा और मेडिकल के समय ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डीवी यहां पर होने वाला है। ऑल इंडिया सेंटर होते हैं दोस्तों, ऑल इंडिया सेंटर होते हैं इसके। अब यहाँ पर मैं आपको पूरी जानकारी बता देता हूं कि इसका जो फॉर्म होगा वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड के आधार पर भरा जाएगा। बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर देख लीजिएगा। लेकिन दोस्तों बात करते हैं इस बार का जो रिक्रूटमेंट होगा बीएसएफ ट्रेड्समैन का दो हज़ार इक्कीस का, उसमें वैकेंसी आपके कितने आने के चांसेज है। तो दोस्तों जैसा कि पहले आपने देखा होगा पिछला जो रिक्रूटमेंट था ट्रेड्समैन का उसमें लगभग सत्रह सौ के लगभग का रिक्रूटमेंट करवाया गया था। अब सबसे पहले एक महत्वपूर्ण अपडेट आपको बता देता हूं, बीएसएफ ट्रेड्समैन की जो भी वैकेंसी आती है वो स्टेट वाइज आती है। अगर आपने पिछला ट्रेड्समैन का एग्जाम दिया तो आपको पता होगा अलग अलग स्टेट की अलग अलग कट ऑफ गई थी। कुछ स्टेट ऐसे हैं जिनकी कट ऑफ थोड़ी हाई गई थी, बाकी ज्यादातर स्टेट ऐसे थे जिनकी कट ऑफ चालीस से लेकर पैंतालीस नंबर तक ही रही थी। जबकि राजस्थान और यूपी और दिल्ली जैसे बड़े स्टेट है उनकी कट ऑफ थोड़ी हाई रही थी।
जबकि दोस्तों अदर स्टेट की जो अलग अलग ट्रेड वाइज आपकी कट ऑफ भी रहती है कि ऐसा नहीं होगा कि आपकी स्टेट वाइज कट ऑफ के साथ में ऑल ओवर कट ऑफ आएगी। अलग अलग अगर आप वाटर कैरियर से लगा रहे हो, स्वीपर से लगा रहे हो, कुक से लगा रहे हो, तो सभी ट्रेडों की अलग अलग कट ऑफ आपको देखने को मिल जाएगी। अब बड़ी बात आती है कि इस बार का जो रिक्रूटमेंट आएगा 2021 का, उसमें लगभग कितनी वैकेंसी आने के चांसेस है अप्रोक्सीमेटली। तो दोस्तों काफी लंबा समय हो चुका है, तो ये तो कंफर्म है वैकेंसी आएगी, काफी बड़ी वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। अगर 1700 वैकेंसी पिछली आई है तो अब काफी लंबा समय हो चुका है, लगभग हो चुके हैं तो ढाई साल से ज्यादा हो चुके हैं। ऐसे में काफी ज्यादा वैकेंसीज खाली है बीएसएफ में ट्रेड्समैन के पदों पर। अगर इन सबको देखा जाए तो लगभग आपकी वैकेंसी 2000 से लेकर 2700 या 2800 के लगभग इस बार की वैकेंसी बीएसएफ ट्रेड्समैन की आपके हो सकती है। बिल्कुल दोस्तों अप्रोक्सीमेटली इतनी वैकेंसी तो आने के चांसेज ही है। अब इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है वो कभी भी बीएसएफ की तरफ से जारी किया जा सकता है, क्योंकि इतने टाइम नहीं किया गया, क्योंकि जो पिछली भर्ती के कैंडिडेट है उनका कोविड के चलने के कारण रीमेडिकल नहीं हो पाया, जिसके कारण लंबा समय हो चुका और अब उनको फाइनली ज्वाइनिंग है वो दे दी गई है। तो अब नया रिक्रूटमेंट बीएसएफ है वो कभी भी जारी कर सकता है। दोस्तों ये थी मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। अगर पूरी डिटेल आप चेक करना चाहते हैं तो ऑफिशियल साइट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, जहां जाके भी आप पूरी डिटेल चेक कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।